चलिए चलते हैं blockchain की दुनिया में।
Hello guys, this is Anjali, welcome to my channel Blockchain Adda. So guys, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एट्रीब्यूट को लेके, और जो हमारे यहाँ तीन एट्रीब्यूट हैं वो हैं get attribute and the second one is set attribute and the third one is remove attribute. ये तीनों टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको लीव नहीं करना है। चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, let's go guys. So guys, आ चुके हैं हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। उसमें सिर्फ मैंने ये चेंज किया है कि इमेज एसआरसी का टैग, इमेज का टैग लगा के हमने एक इमेज लिया है जिसमें हम, जिसका हम लोग को यूज़ है, और मैं आपको समझाने के लिए बस ये इमेज का यूज़ की हूँ। और आप एक बार टैग देख लीजिए, इमेज का टैग किस तरह से लगाते हैं। Very simple, SRC source, इसका मतलब होता है एसआरसी का मतलब यहाँ पे ये यूज़ करके आपको इस तरह से कोट्स में आपको लिखना होगा, और जो फाइल होगी जैसे पीएनजी, जेपीजी, जो भी आपकी फाइल होगी वहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से टैग बनता है। तो हमको ज़रूरत था इसलिए मैंने आप यहाँ पे क्या किया है कि इमेज टैग का यूज़ किया है, ठीक है। तो ये क्लियर, बस यही एक लाइन की चेंजिंग हमने की है। तो इमेज टैग आपको लगाना और समझ गए होंगे किस तरह से लगाते हैं, ठीक है। इस वीडियो में आपको क्लियर हो गया होगा। तो एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ इमेज हमारा किस तरह से शो हो रहा है। तो हमारा जो इमेज है वो कुछ इस तरह से शो हो रहा है, देख लीजिए आप, ठीक है। हमने इसकी विड्थ विड्थ सेट सेट नहीं की हुई है, ये छोटा हो जा, ओके, ठीक है। इस तरह से हमने यहाँ पे सेट किया। तो ये हमारा पूरा लुक था अभी के लिए। अभी देखिए मैं आपको उसके पहले दिखा देती हूँ, एक वेबसाइट मैंने यहाँ से पहले से ही ओपन की हुई है। ये देखिए जो हमारी गेट एट्रीब्यूट है, पहले सबसे पहले हम लोग देखेंगे गेट एट्रीब्यूट। गेट एट्रीब्यूट तो ये current value of attribute on the element, ये सब कुछ सारे वर्ड का मतलब जानेंगे, ठीक है। उसके बाद सेकंड हम हमारा जो रहेगा सेट एट्रीब्यूट, ये भी काफ़ी यूज आता है हमारा सेट एट्रीब्यूट मेथड, जो attribute on the specified element, ठीक है। ये सबका मतलब आपको समझ आएगा, जस्ट वेट एंड वॉच, ठीक है। एंड द RemoveAttribute, ठीक है, रिमूव एट्रीब्यूट रिमूव करने के लिए आपको तो सिंपल पता है कि रिमूव करने के लिए यूज ही होगा, ठीक है। और सेट, जो सेट वेयर is या जो सेट एट्रीब्यूट है वो भी आपको पता ही होगा कि चीज़ों को सेट करने के लिए कितना इजी इजी वर्ड, मतलब कितने आराम से आपको डिफाइन कर दे रहा है ये। यहाँ पे आपको गेट एट्रीब्यूट, तो गेट चीज़ों को पाने के लिए, ठीक है। तो अगर आप भूले नहीं होगे तो I think आप जो डॉम मेथड्स में हमें अपनी चीज़ों को सेलेक्ट या पाने के लिए तो लिखा था, जो क्वेरी सेलेक्टेड ये सब चीज़ें थी, तो ये भी गेट भी कुछ इसी तरह से काम करेगा, लेकिन आपको सीखना तो है क्योंकि कभी कभी आपको गेट एट्रीब्यूट का भी यूज आ जाता है। Let's let's go and what is get attribute, let's watch. Okay, जैसे अगर आपको GetAttribute का डिफ का क्लास चाहिए तो एक सेकेंड, हम लोग अपने एच टी एम एल फाइल पे जाते हैं। ये देखिए कहाँ गया, हाँ, डिफ का अगर हमको चाहिए, मैंने, मैंने यहाँ पे एक आईडी बनाई हुआ है, ठीक है। तो अगर मुझे यहाँ पे डिफ का चाहिए, डिफ का क्लास चाहिए जो कि है सब्सक्राइब, ठीक है, तो इस एट्रीब्यूट का आपको दे देगा। आप इस तरह से डॉम मेथड्स में, डॉम मेथड यूज़ करके नहीं कर पा रहे थे, इसीलिए हम, हमको GetAttribute की, GetAttribute का यूज़ होता है, ठीक है ना। आपको आईडी का तो पता ही होगा कि क्या होता है, जैसे आईडी हम लोग को डिव को एक्सेस करने का होता है, ठीक है, बस इसीलिए हम लोग आईडी को यूज़ कर लेते हैं। और क्लास ही, क्लास अगर आप बना देते हो तो आप इन सब फॉर्मेट को क्या कर सकते हो, सेलेक्ट कर सकते हो, इसमें कोई भी चेंजेस ला सकते हो, इसलिए हम लोग क्लास और आईडी को बनाते हैं। तो अभी क्या यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमको अगर जब हमको डिव, डिव को लेना था, डिव टैग को लेना था, तो हम लोग डॉम मेथड का यूज़ करके हम लोग क्वेरी सेलेक्टर या फिर get get element by tag का यूज़ करते थे और ये हमको मिल जाता था। लेकिन अगर हमको इसमें डिव में क्लास चाहिए और क्लास में हमको सब्सक्राइबर चाहिए तो आप क्या डॉम मेथड यूज़ करके कर सकते थे? नहीं। तो इसीलिए GetAttribute का यूज़ होगा। और ये चीज़ को हम लोग कैसे सेलेक्ट करेंगे आइए देखते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हम लिखेंगे पहले कि डॉक्यूमेंट डॉट, डॉक्यूमेंट डॉट हम लोग क्वेरी सेलेक्टर ले लेते हैं। इट्स वेरी सिंपल कि हम लोग को पहला वाला ही देगा ये, ठीक है, इसलिए हम ले लेंगे क्वेरी सेलेक्टर। क्वेरी सेलेक्टर में हम लोग कौन सा लेने वाले हैं, क्वेरी सेलेक्टर में हम लोग का जो रहेगा वो डिव रहेगा, ठीक है। अब डिव डॉट GetAttribute, ठीक है, ओ एट्रीब्यूट नेम हो गया, ठीक है, GetAttribute. अब GetAttribute में आप कौन सा लेने वाले हो, हम लोग को चाहिए क्लास, ठीक है, ठीक है, इस तरह से हमने किया and then it's give us subscriber, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे शो हो रहा होगा आपको, ठीक है, सब्सक्राइबर दे रहा है। अभी आप थोड़ा सा कंफ्यूजन होगे कि हम ये चीज़ कंसोल में क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम वो चीज़ अगर वी एस कोड पे भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होता, हम लेट लेके ये सेम चीज़ परफॉर्म करते हैं, बस हमको लेट लेना पड़ता है वहाँ पे, ठीक है, और कंसोल डॉट लॉग का यूज़ करना पड़ता है। तो बार बार यहाँ और कंसोल को ओपन करके ये सब चीज़ करना पड़ता है, इसलिए मैं कंसोल में ये काम कर रही हूँ, ठीक है। तो अभी आपको समझ आएगा कि बस हम लोग ये चीज़ तो डॉम मेथड का यूज़ किए हैं यहाँ पे उसको सेलेक्ट करने के लिए, और उसके अंदर भी डॉट GetAttribute का यूज़ करके हम लोग इस इन क्लास को हम लोग एट्रीब्यूट के नाम से जानते हैं, ठीक है, इसलिए एट्रीब्यूट यहाँ यूज़ किया गया है। And then GetAttribute class, तो क्लास कौन सा क्लास, तो सब्सक्राइबर क्लास, जैसा कि हमने बनाया हुआ है क्लास सब्सक्राइब, ठीक है। तो सब्सक्राइब भी करना होगा आपको हमारे चैनल को, ठीक है, इसको नहीं, हाँ। तो आई थिंक GetAttribute का थोड़ा सा आपको क्लियर हो गया होगा, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो और क्लियर होगा, ठीक है, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
बोलूंगा।
तो अगर आप लोगों को यहाँ पे एस आर सी को GetAttribute करना है तो आप कैसे करोगे वो भी मैं दिखा देती हूँ। मेथड सेम है, मतलब कि तरीका लिखने का वो सेम होगा आपको। मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ। सो, यहाँ पे हम लोग डिफ टैग का जो यूज था हम लोग का वो क्या, कौन सा टैग हो जाएगा, इमेज टैग का यूज। इमेज को इस तरह से लिखते हैं, ये आपको भूलना नहीं है, ठीक है, don't forget it. And then हम लोग क्लास में हम लोग क्या करेंगे, इमेज एस आर सी, ठीक है, एस आर सी को लेंगे हम लोग, ठीक है। Let's see it, या blockchain डॉट पी एन जी के नाम से हमने इसे सेव किया था, इसलिए ये यही शो हो रहा है। अगर आपको यहाँ पे भी आके चेक करना है तो लेट्स चेक इट. जैसा कि आप देख सकते हो इमेज टैग के अंदर जाने के बाद एस आर सी वाले GetAttribute करने के बाद हम लोग इस blockchain डॉट पी एन जी को पा पाए, ठीक है। इस तरह से इसका क्या यूज है ना, मेन यूज इसका रहता है कि हम लोग चेंजेस कर पाते हैं, कुछ बार बार हम लोग को चीज़ों को लिखना नहीं पड़ता, कुछ करना नहीं पड़ता। तो सेलेक्ट करने के लिए, जैसे आप JavaScript में किस तरह से सेलेक्ट करोगे, एच टी एम और JavaScript को कनेक्ट करना पड़ता है, तो उस तरह से आप अगर इस चीज़ों का आपको जरूरत पड़ेगा तो किस तरह से लिखोगे, तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। तो इस तरह से GetAttribute को आप यूज़ कर सकते हो, और अगर यही मेथड आपको यूज़ करना है वी एस कोड में तो take a let and do this, ठीक है। अब हम लोग SetAttribute की बात करते हैं, ठीक है, चीज़ों को सेट करने के लिए, मतलब वर्ड में ही लग रहा है कि हम लोग को चीज़ों को सेट करने के लिए। तो अभी देख लेते हैं what is SetAttribute, ठीक है। तो SetAttribute मैं आपको इमेज के थ्रू समझाऊंगी, ठीक है, तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। तो वही फॉर्मेट जैसे कि हम लोग लिख रहे थे डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट डॉट, हाँ, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, ठीक है, क्वेरी सिलेक्टर का यूज कर रहे हैं हम लोग, and then query selector image, ठीक है, क्योंकि इमेज को हम लोग कर रहे हैं select, and then dot, dot से लिंकअप कराते हैं। तो ये चीज़ आपको टेंशन में नहीं रखनी है कि, कि डॉट डॉट क्यों लगा रहे हैं, ठीक है। SetAttribute हो गया हमारा ये। SetAttribute में जो हम लोग का है ये कि SetAttribute में हम लोग करने क्या वाले हैं, तो चीज़ों को सेट करते हैं। तो अगर मैं चाहूँ इसकी विड्थ को चेंज करना चाहूँ तो इज इक्वल्स नहीं कॉमा लगेगा कंसोल में, ठीक है। तो विड्थ अगर मैं 400 करना चाहूँ तो ठीक है, अगर मैं विड्थ इसकी 400 करना चाहूँ, इस तरह का मैंने इसको सेट किया, ठीक है, कि इसको, इस इमेज को ऐसे सेट कर दो, ठीक है। एट्रीब्यूट के अंदर हम लोग गए, अभी मैं आप बात कर, एक सेकेंड अभी आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए, कहाँ कहाँ क्या लिया था, एक सेकेंड में भूल गई थोड़ा सा। विड्थ, विड्थ हमने यहाँ पे बनाया ही नहीं है, ठीक है, यहाँ पे मतलब कि विड्थ हमने नहीं लिया है। आप विड्थ भी ले सकते हो, विड्थ विड्थ बना सकते हो, मेरे पास वीडियो लेंथी नहीं करने का टाइम है, ठीक है। तो यहीं पे हम लोग विड्थ कर लेते हैं, ठीक है। अगर मुझे विड्थ उसकी सेट करनी है तो आइए देख लेते हैं। यहाँ पे आप सीधी इमेज पे फोकस रखना, ठीक है, कैसे चेंज होगा डायरेक्ट वो आपको दिखेगा। ये चेंज हुआ, ठीक है, ये चेंज हुआ। तो अभी इसमें मतलब सेट करने का तरीका तो आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से सेट करते हैं, ठीक है।
तो यही सेट का थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा अभी तक। तो अगर मुझे क्लास को सेट करना है या फिर मैं उसके क्लास को चेंज करना चाहती हूँ तो उस चीज़ को करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कोई भी चीज़ आप सेट आउट कर सकते हो, ठीक है ना। मैं एग्जांपल दे दूँ इमेज का, तो वही चीज़ आपको सेट, मतलब बस मैं उसी से रिलेटेड आपका सेट नहीं काम करेगा, ठीक है ना। तो document dot query select, okay, दो, दो हम यहाँ पे हम लोग डिव का यूज़ करने वाले हैं, तो दो हमारे डिव हैं, तो क्वेरी सेलेक्टर का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है। तो क्वेरी सेलेक्टर में हम लोग क्वेरी सेलेक्टर के अंदर जैसे डिव, डिव के बाद यहाँ पे dot dot set, set attribute, set attribute में जो हम लोग यूज करने वाले हैं वो रहेगा जैसे कि क्लास को, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ये क्या लग गया, क्लास को हम लोग जो हमारा क्लास है उसको हम लोग डेमो में चेंज करना चाहते हैं अगर, ठीक है, अगर हम चेंज करना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से फॉर्मेट आपका बनेगा, ठीक है, इसको आप देख लीजिए। तो इसका पहले लाइन का मतलब समझ लेते हैं। इस तरह से हमने डिव को सेलेक्ट किया, फिर देन सेट एट्रीब्यूट किया कि क्लास जो है हमारा उसको इज इक्वल्स टू नहीं लगाना यहाँ पे कि इज इक्वल्स टू ये, ठीक है, इसको ये बना दीजिए, ऐसा कुछ नहीं। क्लास को हम लोग को डेमो में चेंज करना है, ठीक है, कॉमा से हमने इसको डिनोट किया, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं, एक सेकेंड देखते हैं। या यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा कि हम लोग का क्लास जो है वो डेमो में हो चुका है। पहले क्लास आई थिंक सब्सक्राइबर था, सब्सक्राइब था, ठीक है, तो अभी हम इसको डेमो में चेंज कर दिए, ठीक है। इस तरह से सेट एट्रीब्यूट हमारा काम करता है चीज़ों को सेट करने के लिए, गेट मतलब कि चीज़ों को पाने के लिए। लेकिन जो गेट है वो भी हम लोग टैग के अंदर, क्लास के भी अंदर वाली चीज़ को पा रहे हैं, तो ये चीज़ गेट एट्रीब्यूट बहुत हेल्प करता है हमारा, ठीक है ना। देखिए डॉम मेथड्स हमारे नहीं यूज कर पाएंगे, ठीक है। तो बार बार मैं ये चीज़ क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक। अभी लास्ट जो हमारा मेथड था वो कौन सा था, आ, वो था हमारा रिमूव, सॉरी क्या था, हाँ RemoveAttribute था, ठीक है। तो वो भी देख लेते हैं, आइए। तो हम लोग क्या करेंगे, क्लास को क्या करते हैं यहाँ पे रिमूव करते हैं। अब आप सोच रहे हो कि हम लोग सारे एक्सपेरिमेंट क्लास पे कर रहे हैं, बेचारा क्लास <laughs> कोई बात नहीं, ट्राई करते हैं इसको। हे, ठीक है, हे हे रिमूव, हाँ हे RemoveAttribute क्लास। तो आ, ये बहुत सिंपल होता है, देखो RemoveAttribute, लेकिन यहाँ पे एक चीज आपको याद रखनी कि ए कैपिटल होता है, ठीक है, मैं आपको बताई नहीं स्टार्टिंग में, ए कैपिटल होगा वरना आपका एरर देगा। इसमें थोड़ी बहुत मतलब कि आपको देखना पड़ता है कि क्या आपका कैपिटल रहेगा क्या स्मॉल रहेगा, ठीक है। और फिर क्लास को रिमूव करना चाहते हैं, दैट्स सिंपल, इस तरह से लिखा। लेकिन हे डॉट क्या लिखा, डॉट तो पता है लिंक कराने के लिए, लेकिन हे क्या लिखा, है क्या लिखा वो आइए दिखा लेते हैं।
कहाँ गया, ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, हमने डिव में आईडी बनाई है, हमको आईडी से डिनोट करना होता है किसको, डिव को। तो अब जैसा कि मैंने बता चुका है आपको, ठीक, तो आ, हम बता दिए आपको कि डिव को हम लोग डिनोट करते हैं आईडी, मतलब डिव को पाने के लिए आईडी हमने बनाया है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग आईडी आईडी जो हमने बनाई है उससे हम लोग क्या करेंगे, रिमूव करेंगे, ठीक है। It's clear to you I think. तो इसका देख लेते हैं आ रहा है कि नहीं। ओके, यहाँ पे हाँ देखिए आईडी सब दिख रही है, क्लास तो दिख ही नहीं रही है, ठीक है। यहाँ पे आपको देखना है आईडी आपको दिख रही है और क्लास तो दिख ही नहीं रही है, ठीक है, मतलब कि क्लास क्या हो गया, रिमूव हो गया। तो आई थिंक आपको ये तीनों Attributes क्लियर होंगे जो कि हम डिस्कस कर चुके। अब आप अगर ये वेबसाइट पे जाते हो, अब ये चीज़ों को आप अगर देखते हो तो कुछ भी आपके लिए डिफरेंट नहीं रह जाएगा, आपको सब इजी लगेगा। जैसा कि हमने वीडियो में डिस्कस किया है उसी के अकॉर्डिंग सब चीज़ें यूज़ हुई होंगी। आप इन सब चीज़ों को ट्राई कर सकते हो, बार बार ट्राई करोगे तभी क्लियर होगा, दैट्स रिमाइंडेड। एंड <clears throat> तो ये सारे Attributes का आपको ट्राई करना है, कौन कौन से, get, set and RemoveAttributes, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट Attributes हैं, हमने एग्जाम्पल्स के साथ देख भी लिया है। इमेज टैग भी इस वीडियो में हमने देखा, तो इमेज टैग आपको लगाना भी आ गया होगा अब।
Thank you guys for watching this video. I hope you understand this topic. Keep learning, keep exploring.